हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel AKC technical classes में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बताएंगे आपको Applied Mathematics सेकंड का चैप्टर टेन और पार्ट फाइव है, जिसमें गौस विलोपन विधि के बारे में बताया जाएगा। आपको बता दें, इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था, लगभग अस्सी से पचासी परसेंट स्टूडेंट क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर पाए थे। आप लोग ये गलती मत करिएगा, आप लोगों को मौका मिल रहा है तो आप लोग अपना अच्छा प्रदर्शन जरूर कीजिएगा। तो आज देखेंगे गौस विलोपन विधि। इसके अन्य जो मैथ की वीडियो आई थी चैप्टर टेन की, उसमें आपको हमने न्यूटन रैप्सन मेथड बताया था, ठीक ना। तो आप लोग अन्य जो भी उसमें मेथड हैं, बाइसेक्शन मेथड था, रैप्सन मेथड था, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख लीजिए, सब कुछ आपको मिल जाएगा। बहुत ही विस्तार पूर्वक हमने आपको वहाँ पर बताया है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको हम बता दें, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को दबा लें हमारे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। आइए प्रारंभ करते हैं। देखिए, Gauss Elimination Method हमने आपको बताया था पहले से, बहुत ही सिंपल रूल होता है। आप लोग बस इक्वेशन बना के एक्स वाई जेड के मान ही निकालना रहता है। तो ये देखिए आपका मेथड फोर है ये। तो Gauss Elimination Method द्वारा क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। तो इस पर हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखते हैं। रूल तो इसमें सब फॉलो होता ही है, लेकिन कुछ सिंपल तरीके से आपको हम यह क्वेश्चन बताएंगे। देखिए, अगर आपके एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है, x plus four y minus z बराबर माइनस फाइव, मतलब इस प्रकार से आपको तीन इक्वेशन दे देगा और कहेगा इसका जो हल करना है आपको, इसका जो सॉल्यूशन करना है वह गौस विलोपन विधि द्वारा सॉल्यूशन करना है। तो सबसे पहला काम आप लोग इक्वेशन मानेंगे। अब आपके बुक में बहुत ही विस्तार से दिया हुआ है, इसमें दिया पृष्ठगामी प्रस्थापन, तो ये सब देखिए वहाँ पर कोई रूल नहीं, ये सब आपको कुछ नहीं लिखना है। जैसे हम बता रहे हैं आप लोग उसी प्रकार क्वेश्चन सॉल्व करके आइएगा, पूरा का पूरा नंबर मिलेगा अगर आपने सही किया रहेगा तो। तो सॉल्व करने के पहले सबसे पहले इन इक्वेशन को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मानेंगे। इन इक्वेशन को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मान लेंगे हम, ठीक। तो देखिए सबसे पहले माना इसको x plus four y minus z बराबर माइनस फाइव को फर्स्ट और सेकंड वाले को सेकंड और इसको थर्ड मान लिया। अब हमें क्या करना है, इसमें आपको यही ध्यान देना है, जो काम आप करते हैं, मतलब जो आप लिखते हैं, जैसे देखिए यहाँ लिख दिया हमने दो में से समीकरण एक को घटाने पर, तो यह आपको ओरल ही सॉल्व करना है और जो मान घट कर आएगा उसे लिख देना है।
ठीक ना। ओरल सॉल्व करना, ये नहीं कि दोनों समीकरण लिखें तब इसमें से घटाएं तो इससे ये कैंसिल होगा तो यहाँ पर थ्री वाई, ऐसे नहीं करना है। आप लोग कर भी सकते हैं, ये बात नहीं है, लेकिन रूल के अनुसार ऐसा ही है, लेकिन आप लोग कर लीजिएगा, कन्फ्यूज़न आपका दूर हो जाएगा। मान लीजिए ओरल कर रहे हैं, कहीं गलती हो जाएगी तो, तो आप लोग वहीं कहीं बगल में ऐसे कर लीजिएगा, ठीक ना, तब भी आपका क्वेश्चन पूरा का पूरा सही माना जाएगा, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। देखिए जैसे हमने यहाँ पर लिखा समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर, देखिए समीकरण दो यह है, समीकरण एक यह है, तो इसमें जब घटाएंगे हम तो देखिए जब घटाएंगे तो देखिए क्या आएगा, देखिए x plus y minus six z बराबर माइनस बारह है। इसको करेंगे तो x plus four y minus z बराबर माइनस पाँच है। तो जब घटाएंगे तो एक्स से एक्स कैंसिल होगा और यह माइनस चिन्ह लगेगा और यहाँ प्लस होगा और ये भी प्लस होगा, तो यहाँ पर क्या आएगा, माइनस थ्री वाई आएगा, माइनस फाइव जेड आएगा और माइनस बारह प्लस पाँच माइनस सेवन आएगा। तो वहाँ पर देखिए हमने क्या लिख दिया, minus three y minus five z minus seven, और यह इक्वेशन नंबर आपका फोर हो गया, इक्वेशन फोर हो गया आपका। अब फिर क्या करना है, फिर हमें कोई ऐसा इक्वेशन बनाना है जिसमें y और z मिलें, क्योंकि जब उन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हमें y या z का मान मिलेगा। तो फिर क्या करते हैं, अब देखिए समीकरण एक में जब तीन से हम गुणा कर लेंगे समीकरण एक में, फिर उसको हम समीकरण तीन से घटा लेंगे। तो समीकरण एक देखिए आपका यह था, इसमें जब तीन से मल्टीपल करेंगे तो आएगा थ्री एक्स प्लस बारह वाई माइनस थ्री जेड बराबर माइनस पंद्रह, और यहाँ पे समीकरण तीन को लिखेंगे तो three x minus y minus z बराबर फोर आएगा। अब इसको घटाएंगे तो हमें नया इक्वेशन मिलेगा तेरह वाई माइनस टू जेड बराबर माइनस उन्नीस, समीकरण पाँच हो जाएगा। अब देखिए क्या करना है, यहाँ से करने के बाद हम दोनों समीकरणों को हम कहते हैं कोई फलन एक को बराबर करते हैं, उसके बाद ही हम जोड़ या घटाव की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं। तो इसमें देखिए अगर हम करते हैं समीकरण जो पाँच आया है, अगर उसमें हम पाँच से गुणा कर लें, समीकरण जो पाँच है अगर इसमें हम पाँच से गुणा कर लें, देखिए हम एक फलन को बराबर करेंगे, एक फलन को हम बराबर करेंगे तो हम जेड वाले को बराबर करेंगे, और यहाँ भी जेड है तो बराबर करेंगे इसमें। तो जो पाँच है अगर इसमें हम समीकरण पाँच में पाँच से गुणा कर लेंगे तो यहाँ दस जेड हो जाएगा, और समीकरण जो चार आया है इसमें अगर हम यहाँ दो से गुणा कर लें तब भी दस जेड आएगा। तो दोनों में एक में पाँच से गुणा हो जाएगा और एक में दो से हो जाएगा, और दोनों समीकरण आएंगे तो दोनों हम आपस में घटा लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि अगर हमने देखिए समीकरण फाइव में मल्टीपल किया तो यहाँ sixty five y minus ten z बराबर माइनस नाइन्टी फाइव हुआ। उसके बाद अगर फोर में मल्टीपल करेंगे तो minus six y minus ten z minus fourteen हुआ। इसको टोटली हम सॉल्व कर लेंगे तो y का मान minus eighty one upon seventy one होगा। अब जब आपको y का मान पता चल गया है तो हम किसी भी समीकरण में या तो पाँच में रख लें या तो चार में रख लें तो हमें z का भी मान पता चल जाएगा। और जब z का मान पता चल जाएगा तो हमें x का भी मान पता चल जाएगा। और हमें करना क्या है, x y z का मान ही तो निकालना है, तो निकाल लेते हैं। जब सब कुछ आसानी से हो जाएगा तो क्या दिक्कत। यहाँ देखिए जब y का मान हम समीकरण फोर में रखेंगे तो समीकरण फोर आपका था minus three y minus five z बराबर माइनस सेवन था। तो माइनस थ्री इंटू वाई की जगह minus eighty one upon seventy one minus five z minus seven equal to minus seven. इसे टोटली हम सॉल्व करेंगे तो आप देख लीजिए सॉल्व हो चुका है। ये सब तो क्लास वन टू थ्री के स्टूडेंट भी कर सकते हैं, आप क्यों नहीं कर सकते हैं। देखिए पूरा आपके सामने इसका सॉल्यूशन करा दिया गया है। आगे बढ़ते हुए चलेंगे तो z का मान आएगा माइनस नहीं, z का मान one forty eight upon seventy one यानी एक सौ अड़तालीस अपान इकहत्तर आएगा z का मान। आप लोग जान गए होंगे कैसे आया यह z का मान। देखिए y का मान हम समीकरण चार में रखे हैं तो हमें z का मान पता चला। अब y और z का मान हम किसी भी समीकरण में रख के x का मान निकालेंगे, जिसमें आपका x दिया रहे उसमें ही रखेंगे हम। तो हमने रखा है समीकरण तीन में, आप लोग नोट किए होंगे इक्वेशन थर्ड क्या था। तो जब देखिए इक्वेशन थर्ड में रखेंगे तो इक्वेशन थर्ड था आपका three x minus y minus z equal to four. तो थ्री एक्स हो गया प्लस वाई की जगह minus eighty one upon seventy one था तो यहाँ पर माइनस है इसलिए plus eighty one upon seventy one हो गया। जेड का मान आया था minus one forty eight upon seventy one बराबर फोर। इसे सॉल्व करेंगे तो थ्री एक्स होगा माइनस यहाँ पर सेवेंटी वन आपका एलसीएम होगा, सॉल्व करेंगे तो आएगा minus sixty seven upon seventy one बराबर फोर। यहाँ से आपका एक्स का मान आएगा एक सौ सत्रह अपान इकहत्तर। तो देखिए फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, कुछ भी नहीं करना था, बहुत ही इजी मेथड से आपको हमने यह सब बता दिया। इस प्रकार से x का मान आया आपका एक सौ सत्रह अपान इकहत्तर, y का मान आया माइनस एक सौ minus eighty one upon seventy one, z का मान आया one forty eight upon seventy one. तो इस प्रकार से आपका यह क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कोई भी प्रॉब्लम रहे तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्वेश्चन समझ में आता है तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहें। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें।